स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए Video में। तो दोस्तों, हमारे पड़ोसी Pakistan की हालत तो हम सबको पता है कि कैसी चल रही है। ना तो उनकी इकोनॉमी अच्छी चल रही है, ना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, और फॉरेन रिजर्व्स नहीं है, आटा नहीं है, बिजली नहीं है, गेहूं नहीं है। तो ये सब कई सालों से चल रहा है, ऐसा ही चलता आ रहा है। और एक तरफ से TTP वाले भी आए दिन कुछ ना कुछ बम धमाके कर रहे हैं, और अभी हाल ही में मस्जिद में धमाका हुआ था तो शायद सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई थी। तो उसी का ब्लेम पाकिस्तानियों ने Iran पे डाल दिया। तो Iran ने कुछ उन्होंने gas pipeline की डील की थी, उसकी याद दिला दी, और कुछ अठारह बिलियन डॉलर्स की penalty जो Pakistan को चुकानी है अगले साल, तो उसी की याद दिला दी। और उसी पर आलोक सर का Video है, तो शुरू करते हैं आज का Mix reaction.
नमस्कार दोस्तों, Defense detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो दोस्तों आ, हुआ कुछ ऐसा है कि कंगाली की कगार पर खड़े Pakistan को आ, उसका एक पड़ोसी मुल्क है, उसने टाइट करना शुरू कर दिया है और इस पड़ोसी मुल्क का नाम है Iran.
हम्म। <laughs> Iran,
तो Iran किस तरह से Pakistan के उसने कान उमेठे हैं और Pakistan को उसने क्यों उस डील की याद दिलाई है जिसे Pakistan को साल 2024 तक पूरा करना है, और अगर Pakistan ने उस डील को अगले साल भर का ही वक्त बचा है, अगर उसमें उसने पूरा नहीं किया तो Pakistan को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है।
उसके पास पैसा तो है नहीं चुकाने के लिए,
और ऐसा हुआ क्यों? Iran ने ऐसा क्यों किया? अरबों डॉलर के जुर्माने की याद क्यों दिलाई उसने Pakistan को? इसके पीछे भी एक कहानी है, क्योंकि आ, ये सारा खेल जो है वो बड़े ज़बरदस्त जियोपॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ है।
बताइए।
अब चूंकि इसमें Iran भी है, Pakistan भी है, और कहीं ना कहीं इसमें इंडिया का नाम भी पहले शामिल था, अभी भी लोग कहेंगे कि है कुछ ना कुछ तो इसमें खेल है।
ओह, इंडिया भी साथ। हम्म।
तो इस बैकग्राउंड को भी समझना पड़ेगा कि Iran को ऐसा कदम क्यों उठाना पड़ा जिससे Pakistan को लगा है तगड़ा झटका।
कोई ना कोई हरकत ऐसी करती रहते हैं।
पिछले कुछ महीने से हम ये सब देख रहे हैं कि किस तरह Pakistan में आतंकी घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं, आए दिन कहीं ना कहीं हमले हो रहे हैं।
हम्म।
Pakistan पुलिस, पाकिस्तानी फौज, Pakistan की जो दूसरी सुरक्षा एजेंसियां हैं वो निशाना बन रही हैं। एक तरफ TTP वाले Pakistan के लिए बड़ी मुसीबत बने हुए हैं, तो दूसरी तरफ आज़ादी की जंग लड़ रहे बलोचों ने भी हमले तेज कर दिए हैं।
<laughs> बलूच। यप।
तो इसी साल 18 जनवरी को बलूचिस्तान के पंजगुर जिले में उन्होंने एक पाकिस्तानी सुरक्षा बल पर हमला किया। इसमें चार जवानों की मौत हो गई। पंजगुर का जो इलाका है वो Iran Pakistan बॉर्डर पर है।
हम्म।
इसके बाद पाकिस्तानी सरकार की तरफ से इस हमले के लिए Iran को जिम्मेदार ठहरा दिया गया।
शाबाश।
पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय की तरफ से कहा गया कि भाई हमले के लिए बलोचों ने ईरानी जमीन का इस्तेमाल किया है और Iran को चाहिए कि वो उन पर कार्रवाई करे।
अपनी फेलियर का तो कोई है ही नहीं रिवाज,
आनन फानन में Pakistan में मौजूद Iran के जो एम्बेसडर थे उनको भी Pakistan ने तलब कर लिया और उनसे कहा भाई कि आप Iran की सरकार को कहें कि Pakistan इससे बेहद नाराज है।
सारा ब्लेम दूसरे देशों पे ही डाल दो। <laughs> हम्म।
खुद पाकिस्तानी पीएम शहबाज शरीफ ने इस पर Iran से अपना विरोध जताया।
वैसे तो हम भी पाकिस्तानियों को कश्मीर के बारे में कह सकते हैं, कहते भी हैं।
ट्वीट करके उन्होंने चार जवानों के मारे जाने की घटना की निंदा की और Iran का नाम लेते हुए कहा कि वो अपनी जमीन का इस्तेमाल इस तरह की घटनाओं के लिए ना होने दे।
हम्म।
हालांकि Iran की तरफ से ऑफिशियली इस घटना की निंदा की गई थी जो अटैक वहां पर हुआ था, लेकिन अनऑफिशियली अनऑफिशियली Iran ने संदेश पहुंचाया Pakistan को कि भाई हमला बलूचिस्तान में हुआ है, बलूचों ने किया है, वो आपके यहाँ की प्रॉब्लम है, हमारे यहाँ की प्रॉब्लम नहीं है, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है और इसमें हम हैं नहीं।
सभी नहीं। हाँ।
इस तरह की ये फर्जी बातें जो है वो Pakistan न फैलाए। लेकिन आ, हुआ क्या कि Iran को समझ में आ गया कि Pakistan की जो नंबर वन एजेंसी है वो फेल हो चुकी है पूरी तरह, और जाहिर सी बात है कि नंबर वन एजेंसी जब फेल होगी तो सवाल उठेंगे, तो उन सवालों से बचने के लिए इधर उधर पड़ोसियों पर आरोप लगाए जाएंगे, भटकाया जाएगा।
<laughs> नंबर वन। <laughs> हाँ।
तो <laughs> मतलब उसके लिए अपनी नाकामी छुपाने के लिए Pakistan की तरफ से ऐसा किया जा सकता है, ये Iran को पता लग गया था।
ऐसा ही करते हैं।
तो अब चूंकि दुनिया की नंबर वन एजेंसी जो है वो इन हमलों को रोकने में नाकाम हुई, तो पाकिस्तानी सरकार पर उसने दबाव डाला कि भाई इसका आरोप पड़ोसियों पर डालो, TTP वाले हमला करें तो उसके पीछे आप बताओ कि जी अफगान तालिबान है और उसमें इंडिया का हाथ है, और अगर बलोच हमला करें तो उसके पीछे भी इंडिया का हाथ है, और Iran का भी हाथ बता दो क्योंकि ज़मीन तो उधर लगती है, वो बलूचिस्तान का जो पूरा इलाका है वो पूरा इलाका लगता है।
नंबर वन। हम्म। भारत इंडिया भी हाँ राह। हम्म।
तो भारत अपने तरीके से जवाब दे रहा है, यूएन में हर जगह वो Pakistan जो आतंकवादी कार्रवाई कर रहा है उसके खिलाफ वो बातें कह रहा है और सारी चीज़ें हैं।
अपनी नाकामी को छुपाने के लिए ये सब करते हैं।
लेकिन Iran ने जवाब देने के लिए जो रास्ता चुना है ना वो बड़ा ज़बरदस्त रास्ता है, और वो रास्ता ऐसा है जिसमें Pakistan खुद बहुत बुरी तरह से फंसा हुआ है। और Iran को पता है कि Pakistan जो है वो कंगाली की हालत में है, तो उसने कंगाली वाली नब्ज ही Pakistan की दबा दी है और उस डील की याद दिला दी जिसमें Pakistan के कपड़े जो हैं वो तार तार हो जाने हैं साल भर बाद। पाकिस्तानी अखबार द न्यूज की इस खबर को देखिए।
वैसे भी होने वाले हैं।
Iran ने धमकी दी है कि वो पाइपलाइन प्रोजेक्ट पर Pakistan को 18 बिलियन डॉलर की penalty लगा देगा। ये धमकी Iran Pakistan gas pipeline को लेकर दी गई है।
इतने तो है नहीं, कहाँ से लाएंगे।
Iran की तरफ से Pakistan को धमकाते हुए कहा गया है कि फरवरी मार्च 2024 तक पाइपलाइन रेडी करो, नहीं तो 18 बिलियन डॉलर की penalty देने के लिए तैयार रहो।
<laughs>
अखबार के मुताबिक अभी तीन हफ्ते पहले ही एक पाकिस्तानी डेलीगेशन Iran गया था।
हम्म।
वहां पर ईरानी अधिकारियों ने दो टूक शब्दों में पाकिस्तानियों को कहा कि Iran पर लगे अमेरिकी सैंक्शंस इलीगल है, मतलब गैर कानूनी है, और रिवाइज्ड एग्रीमेंट के तहत Pakistan पाइपलाइन को फरवरी मार्च 2024 तक पूरा करने के लिए बाध्य है, और अगर पूरा नहीं हुआ, पूरा नहीं करने की सूरत में डील में penalty का प्रावधान है।
गैर कानूनी है। <laughs> पेपर साइन किए हुए भाई।
इसी penalty की याद जो है वो Iran ने Pakistan को दिलाई है।
जाहिर है Pakistan की जो इकोनॉमिक कंडीशन अभी चल रही है, वहाँ के लोगों को ना आटा मिल रहा है, ना तेल मिल रहा है, ना रोटी मिल रही है, ना सब्जियां मिल रही हैं, कुछ भी नसीब नहीं हो रहा।
हम्म
वहाँ पर 18 बिलियन डॉलर्स यानी 18 बिलियन डॉलर्स की penalty की जब खबर पहुंची होगी तो सोचिए कि क्या हुआ होगा।
हवा निकल गई होगी।
और जाहिर सी बात है जान निकल जाएगी, क्योंकि एक एक बिलियन डॉलर के लिए तो जो Pakistan के पीएम साहब हैं शहबाज शरीफ, वो बेचारे दर दर भटक रहे हैं, भीख मांग रहे हैं।
हाँ। <laughs> उधर उधर उसके आर्मी चीफ भी भाग रहे हैं, कैबिनेट मिनिस्टर्स भी।
तो दरअसल जो ये gas pipeline जो है Iran और Pakistan के बीच में जो सारा खेल जो है उसने Pakistan के लिए ख़राब किया है, इसकी शुरुआत हुई थी साल 2009 में और इसमें भारत भी था। लेकिन आपको तो पता ही है कि Pakistan का चालूपना, शातिरपना, भारत के खिलाफ साजिशें, तो भारत ने कहा कि भैया हम तो इससे निकलते हैं, आप लोग अपना देख लो।
ओरिजिनल डील में भारत। <laughs>
तो भारत जो है वो इस पाइपलाइन प्रोजेक्ट से बाहर निकल गया। लेकिन भारत को तो इसमें कुछ खास नुकसान नहीं हुआ, चलिए ठीक है, हमने अपनी ज़रूरतें पूरी कर ली, लेकिन Pakistan इसमें फंस गया।
हमारे पास तो पैसा है, कहीं से भी ले सकते हैं।
अब जैसी Pakistan की आदत है, वो साजिशें करता है दूसरों के खिलाफ, लेकिन उस गड्ढे में वो खुद ही गिर जाता है और खुद ही फंस जाता है। तो इस वाले में भी यही हुआ, Pakistan इसमें फंस गया। प्रोजेक्ट जो है वो साल 2014 में कंप्लीट हो जाना था और 1 जनवरी 2015 से इसे चालू हो जाना था, लेकिन जाहिर सी बात है हो ना सका।
चौदह सौ ये आठ साल तो हो गए।
और उस वक्त की जो डील हुई थी, जो पहली डील थी, उस वक्त की जो डील हुई थी, तो उसके मुताबिक अगर 1 जनवरी 2015 को पाइपलाइन शुरू नहीं हुई तो Pakistan को बतौर penalty हर दिन के वन मिलियन डॉलर्स Iran को भरने थे।
वाह,
और अगर Iran इससे और असंतुष्ट होता तो वो इसे लेकर आर्बिट्रेशन कोर्ट चला जाता, तो इनको और भी ज्यादा बिलियंस ऑफ डॉलर्स की penalty जो है वो भरनी होती।
नहीं तो शायद इनकी कमाई नहीं होगी। <laughs> एक्स्ट्रा फाइल।
लेकिन प्रोजेक्ट में देरी हुई। फिर साल 2019 में एक रिवाइज्ड एग्रीमेंट हुआ।
हम्म।
इस नए एग्रीमेंट के मुताबिक प्रोजेक्ट डिले होने की सूरत में Iran इंटरनेशनल कोर्ट नहीं जाएगा और ना ही Pakistan साल 2024 तक Iran को किसी भी तरह का जुर्माना भरेगा। तो बस तो ये हुआ कि मतलब थोड़ी बहुत दोनों देशों ने आपस में बातचीत की और इससे क्या हुआ कि एक बन गई, तो Pakistan उस वक्त बच गया किसी तरह से।
कुछ टाइम दे दिया, फिर भी कुछ नहीं किया। हम्म।
लेकिन शर्त यही थी कि चाहे कुछ भी हो जाए, साल 2024 तक Pakistan को अपने हिस्से की पाइपलाइन जो है वो बनानी होगी। लेकिन Pakistan तो Pakistan है, पीएम की कुर्सी की लड़ाई के चक्कर में सारे पाकिस्तानी नेता पिछले 75 साल में आपस में मारामारी कर रहे हैं।
हम्म।
पाइपलाइन प्रोजेक्ट की किसे पड़ी थी?
कुर्सी की सबको पड़ी है।
उनके घर में तो किसी चीज की कमी है नहीं।
बिल्कुल।
मुसीबत है तो वो सिर्फ पाकिस्तानी आवाम के लिए है ना, और उनकी फिक्र तो 75 साल में किसी भी पाकिस्तानी हुक्मरान को नहीं हुई।
हम्म। यप।
खैर, ये पाइपलाइन करीब 2775 किलोमीटर लंबी है, जिसके बन जाने के बाद Iran से नेचुरल गैस सीधे पाइपलाइन से होते हुए Pakistan पहुंचनी थी।
मोस्टली तो Iran में ही लग रही है।
यानी खर्चा भी कम होता, गैस के रेट भी काबू में रहते और गैस की कमी भी पाकिस्तानी आवाम को नहीं उठानी पड़ती। इससे ज्यादा दूरी तक पाइपलाइन Iran में ही है। Pakistan को सिर्फ सात सौ किलोमीटर लंबी पाइपलाइन ही बिछानी थी, लेकिन आदत से मजबूर Pakistan ऐसा कर न सका।
वो भी नहीं कर सका।
अब जरा सोचिए कि Iran पर कितने सारे सैंक्शंस लगे हैं।
हम्म
उन सैंक्शंस के बावजूद Iran ने अपने हिस्से की पाइपलाइन जो है वो तैयार कर दी।
उन्होंने कंप्लीट कर दिया।
वो पाइपलाइन Pakistan बॉर्डर तक लेकर वो पहुंच गया है। अब Pakistan को करना था और 725 किलोमीटर का जो पचासी सॉरी सात सौ पचासी किलोमीटर का जो काम Pakistan को करना था वो कर नहीं पाया, जबकि इसके उलट Iran इतनी मुसीबतों में फंसे होने के बावजूद उसने दो करीब करीब 2000 किलोमीटर लंबी अपनी पाइपलाइन बिछा ली। अब जब Iran को इन्होंने अपनी नाराजगी जताई, Iran को लपेटना चाहा, तो Iran ने कहा कि अच्छा बेटा रुको, अभी टाइट करते हैं स्क्रू।
टाइट करते हैं।
उसने मौका मिल गया उसे, और जैसे ही Pakistan ने अपने यहाँ हो रहे हमलों के लिए उसका नाम लिया, दो हफ्ते के भीतर, देखिए दो हफ्ते के भीतर <laughs> Iran ने जो है बोला कि भाई ज्यादा उड़ो मत, एक एक डॉलर के लिए तरस रहे हो, ज्यादा बोला तो साल भर बाद 18 अरब डॉलर की penalty का प्रेम पत्र भेज देंगे हम आपको, और वो चुकाने पड़ेंगे क्योंकि डील की बाध्यता है।
<laughs> लेटर भेज दिया। हम्म कहाँ से लाएंगे, पैसे तो है नहीं।
और वो पहले वाला जमाना भी नहीं है कि अब फिर से डील जो है वो रिवाइज्ड हो जाएगी।
हम्म, एक बार तो हो गई है।
तो खैर, जिस तरह के हालात Pakistan में हैं, जो कंडीशन दिख रही है, उसके मुताबिक तो किसी भी सूरत में Pakistan साल भर के अंदर इस पाइपलाइन को पूरा कर ही नहीं सकता, इस पाइपलाइन को बना ही नहीं सकता।
इतने था Pakistan के लिए एक और बुरी खबर यार, अठारह बिलियन डॉलर।
<laughs> हर रोज उठते हैं ना एक नई खबर बिलियन ऑफ डॉलर की आई होती है।
वही ना, सही बात है। ये अठारह बिलियन डॉलर हम जो है ना चारों तरफ फैले हैं एक एक बिलियन डॉलर इकट्ठा करने के लिए। तो इधर अठारह बिलियन डॉलर अगर हमने वो पाइपलाइन ना पूरी की तो यार अठारह बिलियन डॉलर तो अगर हम कर भी लेते हैं यार, मतलब वो हमारा फायदा है, लेकिन नहीं करेंगे या जाहिर सी बात है कौन करने, यहाँ पैसा ही नहीं है ना।
हम्म। हम्म। कैसे करेंगे? माल चाहिए। 785 किलोमीटर लंबी लाइन है, बलूचिस्तान से होते हुए सिंध के अंदर आ रही है, नवाब शाह में।
सात सौ पचासी। अच्छा, Iran ने देखो पूरी कर ली।
2000 किलोमीटर।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की Video. क्या कहा है Pakistan के बारे में, आदत से मजबूर ना तो वो इकोनॉमी पे ध्यान देते हैं, ना वहाँ की आवाम पे ध्यान देते हैं, एजुकेशन पे, और जो डील्स इंटरनेशनल डील्स उन्होंने साइन किए उस पर भी ध्यान नहीं देके देते हैं। सिर्फ कुर्सी की पड़ी है कि मैं अपनी कुर्सी कैसे सिक्योर कर लूँ, बाकी सब जाए तेल लेने, क्योंकि पिचहत्तर साल से यही तो कुर्सी कुर्सी खेल खेल कर रहे हैं ये लोग। और ये डील 2009 में साइन हुई थी और 2014 में बनकर ये पाइपलाइन शुरू हो जानी थी, तो वो भी Pakistan नहीं कर सका। और एक फिर रिवाइज डील हुई कि 2019 तक शायद वो बन के तैयार हो जाएगी, और अगर उसके बाद अगर Pakistan वो पाइपलाइन <laughs> नहीं शुरू करता तो हर दिन के एक मिलियन डॉलर की उनको penalty लगेगी और ट्वेंटी फोर से ये penalty उनको भरनी पड़ेगी। वो 2019 से लेकर 2024 तक की 18 बिलियन डॉलर्स होती है। तो ये कहाँ से देंगे? पैसे तो है नहीं। फॉरेन रिजर्व अभी के तीन बिलियन डॉलर है, तो वो अठारह बिलियन डॉलर कहाँ से लाएंगे? तो ये penalty तो मेरे ख्याल से देने वाले हैं नहीं। हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि ये अठारह बिलियन डॉलर उनके पास है ही नहीं, तो penalty देंगे कैसे? तो फिर Iran भी कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाएगा और इनको टाइट करेगा। एक तरफ से इंडिया तो इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में भी टाइट कर रहा है और अफ़गानिस्तान वाले तो Ttp के साथ मिलकर ठोक ही रहे हैं, तो <laughs> वहाँ पे कुछ अच्छा होने वाला तो है नहीं इनका, जब तक ये लोग सुधरेंगे नहीं। और Iran ने 2000 ऑलमोस्ट 2000 किलोमीटर की पाइपलाइन बिछा दी और ये लोग 2009 से लेके अब तक सिर्फ 800 किलोमीटर से भी कम पाइपलाइन नहीं बिछा पाए। तो क्या कहे इसके बारे में, क्योंकि उनको तो इससे कुछ फ़ायदा होने वाला था नहीं, फ़ायदा तो आम जनता को ही होने वाला था। अगर उनको कुछ फ़ायदा होता तो ये फट से कर देते, लेकिन ये तो आवाम के लिए है तो फिर कैसे करते, क्योंकि पैसे खाने को तो मिलेंगे नहीं। तो आपके क्या विचार है वो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर Video पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।